हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ पकौड़े की रेसिपी। पकौड़े आज हम प्याज के नहीं बनाएंगे, आज हम बनाएंगे मिर्ची के पकौड़े और दो तरीके से बनाएंगे। एकदम सिंपल सी आसान सी विधि है, मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, जितना हो सके उसे शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही bell icon भी दबा दें ताकि आने वाली रेसिपी का अपडेट आपको मिलती रहे। तो ये ज़रूर करें आप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक पैन लेंगे और इसमें डालेंगे तेल। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और इसमें डालेंगे जीरा। जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और कद्दूकस किया हुआ अदरक। आप अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं, मैंने कद्दूकस करके लिया है। हम पहले इसकी स्टफिंग बनाएंगे। आज हम भर के पकौड़े बनाएंगे और बिना भरा हुआ भी बनाएंगे। तो पहले हम उसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं और उसे फिर ठंडा होना होने देंगे। उसके बाद हम मिर्ची की तैयारी कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले, हल्दी, धनिया, मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाला है। अब इसमें डालेंगे बॉईल किया हुआ आलू। तो मैंने यहाँ पर चार आलू को बॉईल करके छील लिया है और इसे इस तरीके का भरता बना ले, मथ ले उसे और फिर इसे हम डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसमें नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हम अभी पकौड़े में भी डालने वाले हैं, तो इसमें नमक थोड़ा कम ही डालें। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम साइड में रख देते हैं। जब तक हमारा आलू ठंडा हो रहा है तब तक हम पकौड़े के लिए घोल बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बोल लेंगे और उसमें डालेंगे दो कप बेसन। तो मैंने यहाँ पर कप से लिया है मेजरिंग वाला, अगर आपके पास कप नहीं है तो आप कटोरी से भी ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी हल्दी आधी छोटी चम्मच और मिर्ची एक छोटी चम्मच डालेंगे। तीखा थोड़ा ज़्यादा पसंद हो, चटपटा करना चाहते हैं तो मिर्ची की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दीजिए और थोड़े से चाट मसाला भी आप डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे अजवाइन। बेसन के पकौड़े जब भी बनाए उसमें अजवाइन ज़रूर डालें, डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है और उसे टेस्ट भी कुछ ख़राब नहीं होता है और अच्छा ही होता है। अब इसमें डालेंगे पानी। तो हम पहले एक बार में पानी नहीं डालेंगे। अगर बेसन का घोल बनाते टाइम अगर आपने ज़्यादा पानी डाल दिया तो वो क्या होगा, वो गा उसमें गांठे गांठे सी हो जाएगी, फिर उसको निकालना मुश्किल हो जाता है। तो पहले थोड़ा सा ही पानी डालें और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें, उसके बाद ही आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके घोल बनाएं। तो मैंने यहाँ पर दो कप बेसन में एक कप पानी लेकर घोल बनाया है। इस तरीके से अच्छी तरीके से फेंटे। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देते हैं और उस तब तक हम मिर्ची को कट करके तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए मिर्ची ये वाली है जो कम तीखी होती है और इसके बड़े छोटे साइज़ के भी आते हैं। तो ये थोड़ी लंबी वाली है, इसके छोटे साइज़ के भी आते हैं थोड़े से, पर ये तीखा नहीं होता है। आप इसके पकौड़े सब्जी बना के आराम से खा सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से बीच से कट कर लिया है और इसके जो सीड्स है ना उसको रहने देंगे, उसे नहीं निकालेंगे।
अगर वो निकाल देंगे तो कोई टेस्ट ही नहीं बचेगा, तो उसको रहने दें आप, तीखा नहीं होता है। और मैं दो तरीके से बनाऊंगी, तो इस तरीके से मैंने गोल गोल कट कर लिए हैं और लंबे वाले मैंने बीच से कट लगा लिया है। तो ये हमारे मिर्ची सारे तैयार हो गए हैं। तो चलिए हम अब इसकी स्टफिंग कर लेते हैं। जो हमने आलू बनाया था वो ठंडा हो गया है, तो हम क्या करेंगे, जो मिर्ची को हमने कट लगाया है ना इस तरीके से, अब इसके अंदर हम आलू को भर देंगे। आप चाहें तो चम्मच से भर सकते हैं या फिर हाथ से भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा अंदर की तरफ दबाते हुए हम इसे आलू को भरेंगे, नहीं तो क्या बाहर बाहर रहेगा तो फिर अंदर तक नहीं जाएगा। तो थोड़ा सा हाथ को प्रेस करते हुए इस तरीके से हम आलू भर के तैयार कर लेते हैं। और ये हमारा तैयार हो गया एक मिर्ची। मैं सारे इसी तरीके से तैयार कर ली हूँ। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो बेसन भी हमारा तैयार है और ये स्टफिंग भी तैयार हो गई है मिर्ची वाली। अब बेसन को एक बार मिक्स कर लेते हैं। और तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल भी अच्छा गर्म होना चाहिए। और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच गरम तेल। गरम तेल डालने से क्या होगा, जो पकौड़े हैं ना ज़्यादा खस्ता बनेगा, कुरकुरा बनेगा। मैंने यहाँ पर कोई सोडा यूज़ नहीं किया है, सिर्फ गरम तेल डाला है। अब इसमें मिर्ची को इस तरीके से डिप करेंगे अच्छी तरीके से। मिर्ची को बेसन में अच्छी तरीके से डिप करना बहुत ज़रूरी है। थोड़ी देर इस तरह का पकड़ के रखें और जो एक्स्ट्रा बेसन है वो निकल जाए, उसके बाद हम इसे गरम तेल में डाल देंगे। तो मिर्ची थोड़ी बड़ी है तो मैंने पैन का यूज किया है फ्राई करने के लिए। आप छोटे बर्तन में भी फ्राई कर सकते हैं या फिर छोटी मिर्ची है तो कढ़ाई में भी कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा खुला बर्तन लिया है। तो इस तरीके से एक तरफ से फ्राई होने के बाद हम दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे। और फ्लेम को मैंने पहले हाई रखा था, अब थोड़ा सा कम कर दिया है। तो मिर्ची देखिए पकौड़े हमारे फ्राई हो गए हैं, कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब इस तरीके से हम इन सारों को निकाल लेते हैं। गर्मा गर्म मिर्ची के पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। अब चलिए मैं दूसरा तरीका बताती हूँ। दूसरा तरीका भी बहुत आसान है। जो हमने रिंग शेप में कट किए है ना, उसके भी पकौड़े बनाएंगे। तो रिंग शेप वाले को हम डायरेक्ट क्या करेंगे, बेसन में डाल देंगे इस तरीके से, जैसे हम आलू के पकौड़े बनाते हैं ना, आलू के चिप्स वाले पकौड़े। तो इस तरीके से हम इसे गरम तेल में छोड़ते जाएंगे एक एक पकौड़े को। तो अभी फ्लेम को हाई रखें, उसके बाद आप कम कर दें। तो इस तरीके से मैं सारे पकौड़े को डाल देती हूँ और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। इसको थोड़ा सा पलट देते हैं, दोनों तरफ से अच्छा कलर आ जाए। और ये झटपट सी बन के तैयार हो जाती है। बच्चे भी बहुत पसंद से खाते हैं, मिर्ची तीखी नहीं होती है। अगर आपके पास ये मिर्ची मिलती है तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, इस तरीके से पकौड़े बनाएं। बहुत सिंपल सी आसान सी रेसिपी है।
और चलिए अब पकौड़े के साथ चटनी तो हो बनती ही है, तो उसके लिए मैंने हरा धनिया लिया है। अब इसमें डालेंगे मिर्ची, हरी मिर्ची मैंने दो लिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा आलू भुजिया जो होता है ना, जो हल्दीराम का कोई भी आलू भुजिया आप ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा बर्फ़ के टुकड़े, इसे जो चटनी का कलर चेंज नहीं होगा। आप जब भी चटनी बनाए उसमें थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े ज़रूर डालें। अब नमक डालेंगे और ये चटनी हमारी तैयार हो गई है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। थोड़ा तीखा और थोड़ा सा खट्टा खट्टा टेस्ट आना चाहिए चटनी का, तो यही है चटनी नाम ही है इसीलिए चटपटा। ये लीजिए हमारा पकौड़ा चटनी, और ये मैंने थोड़े से टमाटो केचप भी लिए इसके साथ। तो जैसा आपको पसंद हो चटनी के साथ खाए या फिर सॉस के साथ खाए। तो चलिए मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ पकौड़े को कि अंदर से कैसा पका है। बिल्कुल कच्चा नहीं है, अच्छी तरीके से पक गया है और खाने में बहुत मज़ेदार है। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर पकौड़े को बना के देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, जितना से जितना हो सके लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूँगी। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। मैं आप सबसे फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.